Bihar में अगले तीन दिनों तक अधिकांश हिस्सों में तेज बारिश और वज्रपात की संभावना है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों के दौरान बक्सर, कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद और पश्चिमी चंपारण जिलों में भारी बारिश को लेकर ऑरेंज Alert जारी किया है। वहीं राज्य के अन्य सभी जिलों के लिए येलो Alert जारी किया गया है। इस दौरान भागलपुर, बांका, कटिहार, पूर्णिया और पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सारण, वैशाली, पटना, भोजपुर में भी कुछ स्थानों पर भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। मौसम विभाग के अनुसार चक्रवातीय प्रभाव के कारण प्रदेश के अधिकतर भागों में बारिश की परिस्थितियां बनी हुई हैं। तीन और 4 October को भी राज्य के अधिकांश हिस्सों में बारिश की संभावना है। इसे लेकर मौसम विभाग की ओर से अलग अलग जिलों के लिए ऑरेंज और येलो Alert जो है वो जारी किया गया है। पाँच October को भी कुछ जिलों में को छोड़कर बारिश का सिलसिला जो है वो जारी रह सकता है। मौसम विभाग के अनुसार Bihar में इस साल 1 जून से 30 सितंबर के बीच सामान्य से 23 प्रतिशत कम बारिश हुई है। मौसम विभाग के अनुसार जून और जुलाई में बारिश की स्थिति खराब रही, जिसके कारण इन चार महीनों में सिर्फ 760 मिलीलीटर बारिश दर्ज की गई, जबकि औसतन इस अवधि में नौ सौ बिरानवे मिलीमीटर बारिश होनी चाहिए। जून महीने में सिर्फ पिचासी मिलीलीटर बारिश हुई, जबकि जुलाई में एक सौ अठहत्तर दशमलव दो मिलीमीटर, अगस्त में तीन सौ छह दशमलव पाँच मिलीलीटर और सितंबर में एक सौ नब्बे मिलीमीटर बारिश हुई। सिर्फ अगस्त महीने में थोड़ी अच्छी बारिश हुई है। तो Bihar के छह जिलों में जैसे पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, शिवहर, सीतामढ़ी, सिवान और पश्चिम चंपारण में सामान्य से काफ़ी कम बारिश हुई है, जबकि नौ जिले अरवल, औरंगाबाद, भभुआ, भोजपुर, किशनगंज, मधुबन, मुजफ्फरपुर, पटना और सारण जैसे जिलों में सामान्य से थोड़ी कम बारिश हुई है। वहीं चौदह जिलों में सामान्य बारिश हुई है। इनमें अररिया, बेगूसराय, बक्सर, दरभंगा, गया, जहानाबाद, मधेपुरा, नालंदा, नवादा, पूर्णिया, रोहतास, सहरसा, सुपौल और वैशाली जैसे जिले शामिल हैं। तो दूसरी तरफ आठ जिले जिनमें भागलपुर, जमुई, कटिहार, खगड़िया, लखीसराय, मुंगेर, समस्तीपुर और शेखपुरा में सामान्य बारिश हुई है। वहीं बांका इकलौता जिला है Bihar का जहां पर सामान्य से अधिक बारिश हुई है। लेकिन अब जो मौसम विभाग की तरफ से खबर आई है उसके मुताबिक अगले दो दिनों तक यानी 48 घंटों तक Bihar के लगभग सभी जिलों में तेज बारिश होगी और 12 जिले ऐसे रहेंगे जहां पर मूसलाधार बारिश की संभावना जताई गई है।